वाडी थानांतर्गत दुर्गधामना परिसर में सोमवार को एक सनसनीखेज घटना सामने आई। 12 वर्षीय बालक की संदेहास्पद मौत से पूरे इलाके में हड़कंप मच गया। पहले तो यह मामला बच्चों के आपसी लड़ाई का लग रहा था, लेकिन जांच में जो सच बाहर आया उससे सभी के रोंगटे खड़े हो गए। बहन के ब्वॉयफ्रेंड ने ही बालक का गला घोंटकर हत्या कर दी थी। देर रात मामले की गुत्थी सुलझ गई और पुलिस ने आरोपी युवक को गिरफ्तार कर लिया। पकड़ा गया आरोपी विवेकानंद नगर दुर्गधामना निवासी स्नेहल सोनपिपले बताया गया।
पुलिस ने बताया कि मृतक बालक और आरोपी एक ही इलाके में रहते हैं। मृतक की बड़ी बहन के साथ स्नेहल के प्रेम संबंध है। दोपहर के समय युवती ने भाई को कुछ खाद्य सामग्री लाने के लिए बाहर भेजा था। इसी दौरान आरोपी स्नेहल उसके घर पर आया। कुछ देर बाद मृतक बालक घर लौटा तो बहन को आपत्तिजनक हालत में देखा। इससे पहले कि वह कुछ बोलता या समझता, स्नेहल और युवती ने बालक को समझाना शुरू कर दिया। किसी को कुछ न बताने की विनती करने लगे, लेकिन बालक ने माता-पिता से शिकायत करने की चेतावनी दी। वह कुछ सुनने को तैयार नहीं था। उसे उत्तेजित होते देख स्नेहल ने मारपीट शुरू कर दी। बहन की चुन्नी लेकर उसकी आंखों के सामने भाई का गला घोंट दिया। गर्लफ्रेंड को मुंह न खोलने की चेतावनी दी और वहां से चला गया। इसके बाद युवती ने झूठी कहानी गढ़ी। उसने पड़ोसियों को मदद के बहाने बुलाया और कहा कि उसका भाई कुछ सामान लेने घर से बाहर गया था। हाफता हुआ वापस लौटा और कहा कि मुझे बचा लो। कुछ लोगों ने उसके साथ मारपीट की है। पानी के दो घूंट पीने के बाद वह बेहोश होकर गिर पड़ा। माता-पिता भी घटना की जानकारी मिलते ही घर पहुंचे। तुरंत उसे उपचार के लिए अस्पताल ले जाया गया, लेकिन रास्ते में ही मौत हो गई। घटना की जानकारी मिलते ही वाड़ी की थानेदार ललिता तोड़ासे अपने दल के साथ मौके पर पहुंची। पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल भेज दिया।